एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अतिशय रगड़ करे जो कोई, अनल प्रकट चंदन से होई। china के राजदूत के साथ फिलीपींस ने ऐसा क्या कर दिया है जिसे समझा जा रहा है कि फिलीपींस का बहुत ही हिम्मत भरा कदम है। जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ कौन है जो 400 मिसाइलें बना रहा है, वो भी खास तौर पर china के लिए। जानेंगे इस देश के बारे में और ये देश क्यों china के लिए भी बरोबर का संकट बना हुआ है। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा हुआ है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। दक्षिण चीन सागर का ये इलाका जहां china ये कोशिश कर रहा है कि छोटे-छोटे सारे देशों को निगल जाए। इसकी शुरुआत china कर रहा है छोटे-छोटे द्वीपों से, और इन छोटे-छोटे द्वीपों में जहां हमने देखा कि फिलीपींस के द्वीप पर कब्जा कर लिया और दूसरे द्वीप पर कब्जा करने के लिए जो पहले से खटारा जहाज खड़ी है उसे कह रहा है इसे हटाओ। china कह रहा है ये खटारा जहाज है, यहाँ रख के क्या कर रहे हो, इसको हटाओ, बार-बार इसको रिफिट करके लाकर खड़ा कर देते हो। लेकिन फिलीपींस का कहना है ये हमारे संप्रभुता सम्मान का प्रतीक है, ये जगह हमारी है, इसलिए हमने यहाँ पर खड़ी रखी है, इसलिए हम नहीं हटाएंगे। अब ये केस इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि china की नेवी, china के कोस्ट गार्ड कहा जा रहा है दक्षिण चीन सागर के कई इलाके में खड़े हो गए हैं। अब ये चीनी कोस्ट गार्ड शिप आने वाले फिलीपींस के किसी भी शिप को जाने नहीं देते हैं, उन पे कैनन से पानियों से बौछार करने लगते हैं और उनके लिए समस्या खड़ी कर देते हैं। फिलीपींस में चीनी राजदूत हैं हुआंग जिलियन। इन्होंने भले इस मामले में कुछ किया हो या नहीं किया हो, लेकिन फिलीपींस की नगर पालिका कालायान बहुत ज़्यादा नाराज है और इन्होंने नाराज होकर चीनी राजदूत हुआंग जिलियन को पर्सोना नॉन ग्रेटा बना दिया है, घोषणा कर दिया है। अब क्या है पर्सोना नॉन ग्रेटा, तो आपको बता दें, पर्सोना नॉन ग्रेटा का मतलब होता है ये आदमी हमें नहीं चाहिए, ये अवांछित आदमी है, बेकार का आदमी है। किसी विदेशी राजदूत को पर्सोना नॉन ग्रेटा कोई नगर पालिका नहीं घोषित करती है। ये जो फैसला होता है ये देश की सरकार लेती है। लेकिन इस बार फिलीपींस की जनता में इतना गुस्सा देखा जा रहा है china के प्रति कि नगर पालिका ने इस फैसला को लिया है। हालांकि इस फैसले का कोई आधिकारिक महत्व नहीं है, लेकिन संकेत दिया गया है china को कि देखो फिलीपींस की जनता तुम्हारे लिए क्या सोच रही है, तुम जो इस तरीके की हरकतें कर रहे हो, इन हरकतों से फिलीपींस की जनता के मन में china के लिए असंतोष बढ़ रहा है और ये हमारे रिश्ते को कहीं ना कहीं प्रभावित करेगा। स्क्रीन पर जो देख रहे हैं यही वो शख्स हैं china के राजदूत, जिनको घोषित किया गया है नगर पालिका के द्वारा अवांछित सदस्य। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ दुनिया ऐसा लगता है ना जैसे लड़कर ही खत्म होगी। और ये बात कई बार कहा भी जाता है कि इतना ज़्यादा लोभ और लालच बढ़ गया है कि ये आपस में लड़ भिड़ कर ही खत्म होंगे। और सबसे बड़ा खतरा इस वक्त अगर कोई आक्रामक रूप अपना रहा है तो वो है china. china बहुत आक्रामक रूप अपना रहा है। और ये बात अब तो अमेरिका खुलकर कहने लगा है कि चीन दिन पर दिन दुनिया के लिए एक बड़ा खतरा बनता जा रहा है। अमेरिकी स्ट्रेटजिक कमांड की तरफ से चीन के जो परमाणु विकास कार्यक्रम है उन पर लगातार नजर रखी जा रही। अब इसके मुखिया की तरफ से पिछले दिनों क्या कहा गया कि चीन तेजी से परमाणु हथियार बनाने में लगा हुआ है। उनके बयान का अगर विश्लेषण करें तो china अमेरिका के लिए बड़ी चुनौती बन गया है, तो फिर अमेरिकी सेना को भी निपटने के लिए पूरी तरह तैयार रहना होगा। खास तौर पर ये एक दूसरे के ऊपर नज़र बनाकर रखे हुए हैं और दोनों ही अपने अपने कमांड के जरिए एक दूसरे के बेस पर भी कहा जा रहा है नज़र रख रहे हैं, एक दूसरे के हथियारों पर भी नज़र रख रहे हैं। ज़मीन, समुद्र और हवा, इन तीनों प्लेटफॉर्म पर किस तरीके से न्यूक्लियर ट्रायंगल तैयार करना है, इसके लिए देश ध्यान दे रहे हैं। कहा जा रहा है china के ऊपर कि china एक ऐसे हथियारों का निर्माण करना चाहता है जो इस न्यूक्लियर ट्रायंगल पर काम करे। साधारण भाषा में समझिए इसका मतलब ऐसी हथियारें जो परमाणु हथियार हो, जिन्हें जमीन से चलाया जा सके, समुद्र से चलाया जा सके, हवाओं से भी चलाया जा सके, मतलब तीनों माध्यम से दागा जा सके ऐसी मिसाइलें। और जब china कर रहा है तो कहीं ना कहीं अमेरिका भी कर रहा है। अमेरिका के बारे में ये कहा जा रहा है कि अमेरिका ने अभी व्योमिंग में, मोंटाना में, नॉर्थ डकोटा में एयरफोर्स बेस में बड़े-बड़े हथियारों की तैनाती शुरू कर दी है। अमेरिकी वायुसेना नई ICBM को भी डेवलप करने में लगी हुई है। ICBM माने इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलें, एक द्वीप से दूसरे द्वीप तक हमला करने की। china और अमेरिका की दूरी कितनी है ये सभी को दिखती है और china के ऊपर अगर वार करना है तो ICBM की ज़रूरत होगी। अमेरिकी वायुसेना ये सोच रही है कि अपने सभी मिसाइलों को और ज़मीन से छोड़े जाने वाले मिसाइलों को ICBM में बदला जाए। और कहा जा रहा है कि जहां इस दशक के अंत तक चीन के पास एक हज़ार से ज़्यादा हथियार होंगे, तो वहीं कहा जा रहा है अभी तो 410 बताता है china कि हमारे पास परमाणु हथियार हैं, पर अनुमान से कई गुना ज़्यादा china के पास पहले से है।
स्ट्रेटेजिक कमांड के मुखिया जनरल हैं एंथोनी कॉटन अमेरिका के। इनका कहना है कि हमें ऐसा कोई संकेत नहीं दिख रहा है कि चीन ने परमाणु हथियार बनाने की रफ्तार कम कर दी हो। हमें दिख रहा है कि वो रफ्तार उसी तरीके से बनाए हुए है। रोड पर चलने वाले परमाणु हथियार, यानी ट्रकों पर जिन्हें माउंट करके इधर से उधर ले जाया जाए, या साइलो बेस्ड, ये दोनों ही परमाणु हथियार अमेरिका की तुलना में china के पास ज़्यादा हैं। जनरल कॉटन की चिंता है कि अगर चीन और रूस एक हो गए तो अमेरिका को नुकसान होगा। अमेरिकी जनरल कॉटन ने इस साल की शुरुआत में कांग्रेस को चिट्ठी लिखी, मतलब अमेरिका की कांग्रेस को, और सांसदों के सामने चिंता भी जताई थी। उन्होंने कहा था कि चीन के पास इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलों की संख्या अमेरिका की तुलना में कम है, लेकिन जमीन आधारित और मोबाइल ICBM लॉन्चरों की संख्या बढ़ गई है। साइलो आधारित सिस्टम मतलब अपनी जगह पर स्थिर होता है, इन्हें छुपाना कठिन होता है, लेकिन ये सिस्टम मोबाइल सिस्टम की तुलना में कम विनाशकारी होते हैं। अब कहा जा रहा है कि जिस तरीके से 300 से ज़्यादा मिसाइलों को साइलो में फिट किया है china ने, इसके अलावे घूमने फिरने वाले ट्रकों पर माउंट करने वाले कई सारे नए ICBM का निर्माण कर लिया है, तो अमेरिका के लिए टेंशन की बात है। अब इसे देखते हुए अमेरिका ने 400 मिनटमैन थ्री की तैनाती कर दी है व्योमिंग, मोंटाना और नॉर्थ डकोटा के एयरफोर्स बेसेस में। और कहा जा रहा है कि अमेरिकी वायुसेना नई ICBM को भी डेवलप करने में लगी हुई है। खैर, जिस तरीके से हथियारों की होड़ मची हुई है, ये हथियार एक दिन पूरी की पूरी पृथ्वी को ख़त्म करके मानेंगे, ये बात तो बिल्कुल सही है। एक भी परमाणु हथियार एक तरफ से चला तो समझ लीजिए फिर दूसरी तरफ से, तीसरी तरफ से ऐसी स्थिति पैदा हो जाएगी कि ये पृथ्वी ही खत्म हो जाए। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।